हेलो ट्रेडर्स, आज का जो वीडियो है करीब 40 मिनट का वीडियो है और इस पूरे वीडियो में हमने कुछ इंपॉर्टेंट कैंडल्स के बारे में बताया है। ये वो कैंडल्स हैं जिसको कि प्रैक्टिस करने के बाद में अगर आप यूज़ में लाते हो तो बहुत सारी चीज़ें सॉल्व हो सकती हैं। सॉल्व इन द सेंस कि एक जो शुरुआती लेवल पर प्रॉब्लम होती है कि चार्ट्स को हम लोग रीड कैसे करें, शुरुआत कहाँ से करें रीड करने की। अभी इतनी सारी कैंडल्स हमारी बनी हैं, हम इसमें से कौन सी कैंडल मार्क करें, कौन सी एक्सपेक्टेड कैंडल है कि प्राइस आगे चल करके हो सकता है वहाँ से सपोर्ट लिया, रेजिस्टेंस ले, या जहाँ से हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं वहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस चला जाए। ऐसे बहुत सारे सवाल होते हैं। अगर इन सारी चीज़ों को हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले ही प्रिपेयर करके रखें तो बहुत सारा काम अपना हो जाता है। एक पॉइंट होता है पॉइंट ऑफ एक्शन, एक वो जगह जहाँ से हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करें। हालांकि ये सारी की सारी जो आज की फॉर्मेशन है लोअर टाइम फ्रेम की फॉर्मेशन है। हाँ, एक फॉर्मेशन है जो कि डेली टाइम फ्रेम की है वो भी हमने बताई है, और लोअर टाइम फ्रेम की काफ़ी सारी फॉर्मेशन थे। इन सारी फॉर्मेशन को बहुत अच्छी तरह से देखना, समझना, अभ्यास करना और याद रखने की कोशिश करना। ये नहीं है कि अभी देख लिया और लाइव मार्केट में गए तो फिर से वही अपना कॉल पुट ये वो लॉस, फिर लॉस का रिकवरी, फिर थोड़ा सा प्रॉफिट हो गया, फिर वो प्रॉफिट चला गया, तो फिर इसी में पूरा दिन ख़त्म। पता चला अभी आपने जो भी वीडियो वगैरह देखा है वो तो अभी याद भी नहीं है आपको कौन सी कैंडल्स थी कौन सी नहीं थी। तो ये सब मत करिएगा। इत्मीनान के साथ, शांति के साथ, जब रनिंग मार्केट हो, जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए बैठो तो बहुत रिलैक्स मन के साथ बैठो। कोई भी ट्रेड एक्स्ट्रा कंफर्मेशन वाला या कम कंफर्मेशन वाला नहीं होता, या तो उसके अंदर कंफर्मेशन हैं या नहीं हैं। ऐसा नहीं है कि कम कंफर्मेशन के साथ आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हो तो फिर आप वो ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, कंफर्मेशंस नहीं है तो फिर आप ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे। कम कंफर्मेशंस और कर लिया तो आगे चल करके क्या होता है ना कि जो भी स्टडीज़ आपकी होती है वो सारी की सारी ख़राब होती हैं। कंफर्मेशंस कम है मत करो एग्जीक्यूशन, जहाँ पर भी है फुल्ली कंफर्मेशंस के साथ ही आप कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे तो ये सारी फॉर्मेशंस उसमें आपकी कर देंगी हेल्प, उसमें मदद करेंगी। ध्यान दीजिएगा इसको और समझने की कोशिश कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और पूरा वीडियो देखने के बाद में अगर मन में कोई डाउट रहता है, कुछ क्वेश्चन उठते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप लिख दीजिएगा, उसका हम रिप्लाई करेंगे। ये अपना TELEGRAM CHANNEL है, TELEGRAM CHANNEL भी आप ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर काफ़ी सारे स्टॉक्स वगैरह हैं जो कि हम ट्रेड करने के लिए अक्सर दिया करते हैं, या फिर कई बार ऐसा होता है, कई ऑलरेडी हम बता भी चुके हैं कि बहुत बार हम YouTube पर इतना एक्टिव नहीं रहते। जैसे कि लास्ट वीक हम YouTube पर इतना एक्टिव नहीं थे, बट टेलीग्राम पर एक एक चीज़ की हम अपडेट दे रहे थे, कुछ कॉल्स वगैरह दी, कुछ हमने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने के लिए दिए। यहाँ पर ये एक्स स्टूडेंट ग्रुप था अपना, जिसका स्क्रीनशॉट लेकर के बाद में हमने पब्लिक किया था, तो वहाँ पर एस बी आई कार्ड वगैरह दिया, फिर क्वांटिटीज बुक वगैरह, ये सारी चीज़ें वहाँ पर अक्सर हम टेलीग्राम पर अपने शेयर किया करते हैं। तो आप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो, जो भी स्टॉक्स वगैरह होते हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए यहाँ पर हम देते हैं। एंड जो वीडियो है अपना, ये मे भी हो सकता है आपको थोड़ा सा स्लो एंड प्रोसेस लगे, धीरे धीरे चलता है, बिकॉज वो क्लास की रिकॉर्डिंग है एक तरह की, थोड़ा सा रिलैक्स्ड होते हैं, समय काफ़ी होता है तो इसलिए बहुत रिलैक्स होकर के बताते हैं। तो एक फॉर्मेशन है ना, उसी में करीब पंद्रह मिनट बीस मिनट चला जाता है। हालांकि करीब एक घंटे से ज़्यादा की वो क्लास थी, डेढ़ डेढ़ घंटे के आसपास की क्लास थी, तो कुछ क्लिप्स हमने उसके अंदर से कट की क्योंकि बहुत बड़ी क्लास हो रही थी, कट की हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें वो हमने इस वीडियो में रखी हैं। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जो भी चीज़ हम आज के दिन बताएंगे काफ़ी सिग्निफिकेंट कैंडलस्टिक्स हैं।
बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें से कुछ फॉर्मेशंस आपकी लोअर टाइम फ्रेम की और कुछ फॉर्मेशन है हायर टाइम फ्रेम की। कोई क्वेश्चन आंसर भी नहीं, जो भी चीज़ हम बता रहे हैं उसको फोकस के साथ आज समझने की कोशिश कीजिएगा। सब लोग, सब लोग जो भी प्राइस एक्शन हम लोग यूज़ करते हैं कैंडल्स में या फिर कैंडल्स के थ्रू जो हम लोग रीडिंग करते हैं, तो उसमें कैंडल वॉल्यूम दोनों का यूज़ होता है, सभी लोग जानते हैं। अभी जो हम पैटर्न बताएंगे उन पैटर्न्स में वॉल्यूम का कोई डिस्कशन हम नहीं करेंगे आज के सेशन में, या हो सकता है एक दो पैटर्न्स केवल ऐसे जिसके ऊपर हम वॉल्यूम का डिस्कशन करें, अदरवाइज वॉल्यूम का डिस्कशन आज नहीं करेंगे हम। आज सिर्फ एक चीज़ देखेंगे, प्राइस। वॉल्यूम का बेशक जितनी फॉर्मेशन हम बताएंगे सभी में वॉल्यूम का रोल है, सभी में, लेकिन वॉल्यूम को आज नहीं देखेंगे। हम चाहते हैं कि आज के सेशन में जो आज की क्लास आपकी ख़त्म होगी और फिर कल का जो पूरा दिन रहेगा, फॉर्मेशंस की प्रैक्टिस करो। प्रैक्टिस करने के बाद में कल के सेशन में जब हम लोग वापस रिजॉइन होंगे ना, तब हम फिर उसको VOLUMES के थ्रू और आगे की तरफ समझेंगे। वॉल्यूम से आपकी फॉर्मेशंस काफ़ी सारी फिल्टर हो जाएंगी। अभी जो चीज़ हम बताएंगे उसको VOLUMES के थ्रू फिल्टर मत कीजिएगा। जहाँ पर भी जिस तरह के प्राइस एक्शंस हम बोलेंगे, फॉर्मेशन बोलेंगे, वहाँ पर उस तरह की फॉर्मेशंस के थ्रू आपको मार्किंग्स करनी है। अभी हमने जैसा बताया काफ़ी सिग्निफिकेंट कैंडल्स हैं, और जो नोटबुक आप लोगों से बनवाई हमने, उस नोटबुक में एक एक फॉर्मेशन की ड्राइंग बना लेना। ड्राइंग बनाने के बाद में जो भी चीज़ हम बोल रहे हैं, या आपको जो लगता है कि नहीं ये इंपॉर्टेंट है, हो सकता है ये हमारे दिमाग से निकल जाए, तो उसको आप नोट डाउन कर लेना है ना। इतना सा काम करना। तो एक तरह से आप समझ सकते हो कि पूरा बंडल है कैंडल्स का। मे बी शायद हो सकता है क्लास आज की थोड़ी सी लंबी हो जाए। प्रैक्टिस कर डालोगे ना इन्फॉर्मेशंस की, जितनी हम आज बताएंगे आपको, अगर इन्फॉर्मेशंस की प्रैक्टिस कर ली तो ये समझ लेना प्राइस रीडिंग आसान हो जाएगी। एकदम से ऐसे नहीं बोलना चाहिए कि बहुत आसान और ईजी हो जाएगा, मतलब रीडिंग स्टार्ट कर दोगे आप। प्रकाश ज़रूरत नहीं है, अटेंड कीजिए आप, जितनी रिकॉर्डिंग है सारी आपको मिल जाएगी, रिकॉर्डिंग मिल जाएगी, और हो सकता है कि हम इसको पब्लिश करें। दो तीन चार नेबर नेबर हो गई, तो दो तीन चार पाँच पाँच और range breakout bargaining outer range breakout bargaining, ठीक है। फर्स्ट वाली है थ्रो कैंडल। थ्रो कैंडल का जो एक यूज है आपको लोअर टाइम फ्रेम पर नहीं दिखेगी, ये सिर्फ और सिर्फ दिखेगी डेली पर। इसका रीजन क्या है, इस चीज को समझिए। देखिए इनर जो अपनी थ्रो कैंडल है, थ्रो कैंडल का मतलब कि एक कैंडल के बाहर ही ये कैंडल पूरी फॉर्म होगी, आपको अंदर नहीं दिखेगी। जैसे मान लीजिए कि एक कैंडल का ओपन और क्लोज प्राइस आपका ब्ला ब्ला कुछ भी है एक्स वाई जेड, तो लोअर टाइम फ्रेम पर जब आप देखोगे ना तो आपको किसी भी एक कैंडल का कम से कम ओपन प्राइस तो आपको इस कैंडल की रेंज के अंदर ही दिखेगा। और बहुत हद तक चांस है, बहुत हद तक चांस है।
तो जो इसका क्लोज प्राइस है, तो नेक्स्ट ओपन कैंडल का जो कैंडल आपकी ओपन होगी उसका प्राइस प्रीवियस क्लोज कैंडल के बिल्कुल आसपास से आपको देखेगा। बट थ्रो कैंडल में क्या है कि प्रीवियस कैंडल्स के रेंज के अंदर इसकी ओपनिंग या क्लोजिंग होती नहीं, इस वजह से ये कैंडल आपको लोअर टाइम फ्रेम पर दिखाई नहीं पड़ेगी, ये सिर्फ और सिर्फ दिखाई पड़ेगी आपको डेली टाइम फ्रेम पर। डेली टाइम फ्रेम पर क्यों? बिकॉज जो इसका ओपन प्राइस है ये out of the previous candle range, जो प्रीवियस कैंडल आपकी बनेगी ना उसके बिल्कुल बाहर दिखाई पड़ेगा। तो फर्स्ट कैंडल की ओपन और क्लोज प्राइस तो चलो वो तो नॉर्मल है, है ना। टाइम फ्रेम याद रखिएगा, डेली टाइम फ्रेम पर ही इसका यूज हम लोग करते हैं। बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल होती है, बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल, बहुत ज़्यादा नहीं आदत है हमको मतलब कि बढ़ा चढ़ा करके बोलने की या ये है वो है, नहीं, हम बहुत कम शब्दों में आपको बोल रहे हैं बहुत, लेकिन फिर भी इतना समझिएगा कि कैंडल बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल है। सिर्फ इस एक कैंडल की प्रैक्टिस ना बहुत बहुत टाइम हम लोगों का गया है। तो जितनी फॉर्मेशन अभी हम आपको बताएंगे ना, सिर्फ उन फॉर्मेशंस के जान लेने भर से कुछ नहीं होगा। आप एक बार देख लो, दो बार, तीन ना, जान लेने भर से कुछ होगा ही नहीं। किसी भी चीज़ की नॉलेज लेना और किसी भी चीज़ का अभ्यास करना, इन दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। तो बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको, जिनके पास बहुत सारा नॉलेज है, है वो नॉलेज है, लेकिन उस चीज़ का अभ्यास नहीं है। अभी हम क्या करें ना, एक तरह से हम आपको बस इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, एक तरह से हम नॉलेज दे रहे हैं कि फलानी फलानी कैंडल है, ऐसी फॉर्मेशन है, हाई लो इंपॉर्टेंट है, ओपन या क्लोज प्राइस इधर होता है, ऊपर होता है, बाहर होता है, जो भी है, विक बनती है नहीं बनती, क्या मार्क करना है, हाई लो मार्क करना है, कैसे यूज होगा, ये सब हम बता देंगे। लेकिन एक्चुअली जो भी चीज़ें हम आपको बोल रहे हैं, कल के सेशंस में जब आप जाओगे काम करने के लिए, तो सिर्फ इतनी चीज़ें मालूम भर होने से कुछ होगा नहीं। जो भी चीज़ अभी हम आपको बताएंगे ना, उस चीज़ के ऊपर आपकी प्रैक्टिस कितनी, अभ्यास कितना है, आउटकम उससे निकलेगा। ये चीज़ याद रखना। ये हम क्यों बोल रहे हैं, गलत फहमी मत रहना कि अच्छा आप तो हमको ये दो कैंडल्स मालूम पड़ गए, हो गया काम हो गया। नहीं, अगर अभ्यास नहीं किया है तो वो आपकी गफलत ही है, लॉस होगा। आपको लगेगा कि अरे तो कितनी अच्छी चीज़ बोल रहे थे कि बहुत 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 अच्छी है, बट हमें लॉस हो रहा है। ऊपर में लिखा ना, out of the previous candle range, मतलब तो इसका जो ओपन प्राइस होगा प्रीवियस कैंडल के बिल्कुल बाहर। ना तो हम लोग प्रीवियस कैंडल में 50% का विक का सपोर्ट देखते हैं, ना ही ओपन प्राइस के पास में और ना ही इसके क्लोज प्राइस के पास में। देखिए ये छोटी छोटी चीज़ें, ये जो तीन तीन हमने लाइनें ड्रॉ कर दी ना, तो एक तरह से क्या हो गया पता है, ये तीनों कैंडल्स कितनी इंपॉर्टेंट होते हैं, ये तीनों पॉइंट्स, किसी कैंडल का ओपन क्लोज और उसका 50%, क्योंकि ये वाला जो अपनी ये जो फॉर्मेशन है, इसमें प्रीवियस कैंडल से हमको सिर्फ और सिर्फ जो लेना देना है, इसके बाहर जो कैंडल फॉर्म होगी उससे, प्रीवियस कैंडल की रेंज के बाहर ही ओपन होना चाहिए प्राइस और बाहर ही क्लोज होना चाहिए। आपको ये स्ट्रक्चर ही बहुत कम देखने को मिलेगा। और जब भी ऐसा होता है, एक्चुअली हम क्या करते हैं ना, इसमें हाई भी मेरा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इन दोनों स्ट्रक्चर्स का जो हाई और जो लो होता है ना, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हो गए।
और VOLUMES के इसमें अलग अपने स्ट्रक्चर्स होते हैं, इसमें वॉल्यूम हम नहीं बताएंगे अभी, सिर्फ प्राइस की प्रैक्टिस करना है ना। वॉल्यूम को हम लोग बचा करके रखते हैं कल के लिए। वॉल्यूम से अदरवाइज के बहुत सारे स्ट्रक्चर्स आपके फिल्टर होने लगेंगे। तो हो सकता है आपको चार प्राइस एक्शंस दिखे, चार फॉर्मेशन से वाली दिख रही, बट हम जो वॉल्यूम के स्ट्रक्चर्स बता रहे हैं वो स्ट्रक्चर नहीं दिखे, तो फिर आप उन फॉर्मेशंस के ऊपर प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे। आपको लगेगा कि अरे तो VOLUMES तो है नहीं, प्राइस तो ठीक बन रहा है, इसको हटाओ। नहीं, वॉल्यूम नहीं है कोई बात नहीं, अगर प्राइस आपको दिख रहा है तो आप इस उसकी प्रैक्टिस कर डालोगे। वॉल्यूम जब हम बताएंगे तो वो उसका उसका अपना एक एडिशनल यूज हो जाएगा, है ना, वो स्ट्रॉन्ग बना देती है। तो वॉल्यूम को भी थोड़ी देर के लिए हम लोग आज के सेशन के लिए तो फिलहाल हम लोग वॉल्यूम को ऑफ करते हैं। ये होता है और बहुत सिंपल सी फॉर्मेशन है, आउट ऑफ द जो ऊपर लिख दिया है, और डेली टाइम फ्रेम पर इसका यूज होगा। हमने डेली टाइम फ्रेम पर मार्किंग भी कर ली और हमें ये फॉर्मेशन भी मिल गई, मार्किंग भी हो गई। अब करना क्या है, देखिए तुरंत फिर जो हम लोग आते हैं ना, टाइम फ्रेम चेंज करके आ जाते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर। लोअर टाइम फ्रेम पर इसका दो तरह से यूज होता है। पहली चीज तो इस फॉर्मेशन के आ जाने से उस चार्ट की एक दिशा निर्धारित होती है और बहुत बार बहुत बार आपको वो बुलिश ही दिखाई पड़ेगा। और अगर नीचे की तरफ है, क्योंकि नीचे की दिशा में आपको ऐसी फॉर्मेशन बहुत कम मिलेंगी। लोअर टाइम फ्रेम पर हम लोग इसका किस तरह से यूज करते हैं कि डेली के अकॉर्डिंग जितनी भी हमारी रेंजेस हैं हम उसको नेक्स्ट अपकमिंग जितने भी सेशंस होते हैं अपने उसके लिए बचा के रखते हैं, उसको और स्ट्रेच कर देते हैं आगे के लोअर टाइम फ्रेम पर आने के लिए। और जो भी हमारा इस लेवल्स के थ्रो कैंडल्स के अकॉर्डिंग जो भी मेरे लेवल्स निकलते हैं, उन लेवल्स के पास से जब प्राइस हमारा मूव करता है, यानी कि जो लेवल्स हमारे निकल के आएंगे आपके, मान लीजिए ये हाइज हो गए और ये जो लोज हो गए, इनके पास से हम लोग फिर ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं इन एरियाज के पास। लोअर टाइम फ्रेम पर तो इसके अंदर बस यही इसका डीमेरिट है कि प्राइस का इस जगह पर होना जरूरी है, तभी ये ट्रेड एग्जीक्यूट होगा। लास्ट सेशन में हमने आपको क्या बताया था, एक मदर कैंडल बताई थी ना, जिसमें कुछ आपकी कैंडल्स होती हैं और उनमें VOLUMES के कैसे क्या होते हैं, है ना। इसके अभी हमने बोला था आप लोगों से कि होमवर्क कंप्लीट करेंगे आप लोग, और VOLUMES के जो स्ट्रक्चर्स बताए थे एक दो फिलहाल जितनी भी चीज़ें बताई थी, तो जैसे हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर लास्ट सेशन, सेशन में जो कैंडल बताई थी उसका यूज़ करते थे ना, सेम ऐसे इसका यूज़ होगा। ये सबसे पहली है आपकी इसका यूज़ डेली पर। अब एक काम करिए, इसको हम लोग देखते हैं, इसके थोड़े से एग्जाम्पल ले लेते हैं।
क्या बोलते हैं क्या
आरती बहुत पीछे जाने की जरूरत नहीं, उसको वन मंथ तक रखते हैं। ओके, ए बी कैपिटल, हमें पूरा ओपनिंग और क्लोजिंग चाहिए इसकी बाहर। ये देखिए ये मार्क्ड है, सेम वही कैंडल है, फर्स्ट वाली कैंडल और इसके बाद में फर्स्ट वाली कैंडल, इसके बाद में बनी हुई कैंडल आपकी क्लोजिंग प्राइस भी और ओपन प्राइस भी दोनों के दोनों बाहर हैं और अंदर से सिर्फ इसकी विक निकली हुई है। हम लोग क्या करते हैं ना, सिर्फ हाई और लो इनको मार्क करेंगे, बस सिर्फ हाई और लो, इन दोनों ही कैंडल्स का जो भी होगा। ये एक ऐसा पॉइंट बनेगा, एक ऐसा एक प्रॉपर पॉइंट बनेगा जहां से फ्यूचर में ये एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि प्राइस उसी जगह से आपको एक स्विंग लगा लेगा, सेम जगह पर एक स्विंग होना चाहिए। जो कलर है कैंडल्स के, कलर्स कोई मैटर नहीं करेंगे। अगर फर्स्ट कैंडल रेड है तो सेकंड हमारी ग्रीन भी हो सकती है, और फर्स्ट अगर हमारी ग्रीन है तो सेकंड रेड भी हो जाएगी। एक तो ये हो गया था, यहाँ देखिए हाई और लो, सिर्फ क्या करेंगे ना, इस एक कैंडल, फर्स्ट वाली कैंडल के बाहर जो भी कैंडल बनेगी, हाई सॉरी उसका जो क्लोज और ओपन प्राइस बाहर की दिशा में, हाई मार्क करो और इसका लो, बस सेम। ये वो एक ऐसा पॉइंट होगा ना, ये पूरा का पूरा एक ऐसा पॉइंट होगा जहां से आपको पूरी की पूरी मार्केट एक, एक ठहराव में दिखेगी। इसको देख लो, यहाँ पर देखिए अंबुजा, ये फॉर्मेट्स बने इसके अंदर, ओपन भी बाहर, क्लोज प्राइस भी बाहर। यहाँ पर देखिए मार्किंग्स वही वही हो रखी, यहाँ पर भी देखिए सेम मार्किंग्स ही है, Apollo first second closing opening बाहर, और इसका पूरे फॉर्मेशंस के अगेन फिर स्विंग्स, हाईज और लोज। पता है ये जो कैंडल्स बन रही है ना दोनों, हाई और जो हम लो मार्क करा रहे हैं, इसका इन दोनों का एक सिग्निफिकेंट पॉइंट है। कई केसेस में हम लोग सिर्फ फर्स्ट वाली कैंडल को लेते हैं और कई केसेस में हम लोग सिर्फ सेकंड वाली कैंडल सेकंड वाली कैंडल को लेंगे। हर बार दोनों कैंडल्स को नहीं लिया जाता है, मार्केबल दोनों होती है, स्विंग्स दोनों कैंडल्स फॉर्म करती हैं। ये तो हो गई आपकी फर्स्ट फॉर्मेशन, जिसको बेसिकली हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर करते हैं। स्विंग ट्रेडिंग में भी इसका यूज़ होगा और daily time frame sorry intraday के लिए तो हम लोग करते ही हैं। इंट्राडे में तो बहुत बहुत अच्छा इसका यूज़ होता है। अगर ये कैंडल्स आपको दिख रही हो और प्राइस आपका सेम लेवल पर मिल गया, अगर आपको सेम लेवल पर प्राइस मिल गया तो आप देख लेना प्राइस के मूवमेंट्स बहुत प्यारे मिलेंगे आपको, बहुत अच्छे मूवमेंट्स मिलेंगे। एक तरफा प्राइस आपका गिरता है, फिर अगर अप साइड की तरफ भी जाना तो एक तरफा जाएगा, और स्विंग में इसका बहुत अच्छा यूज़ होता है। जितनी भी आप फॉर्मेशंस देख रहे हो, इस तरह के जो फॉर्मेशन है बहुत कम मिलेंगे आपको। ये तो सबसे पहली फॉर्मेशन होगी। थ्रो कैंडल से आप इसको याद रखोगे, प्राइस को जो बाहर की दिशा में ब्रेक करती है अपने ओपन क्लोज क्लोज प्राइस से, है ना। इसे नोट बना लेना और इस कैंडल स्टिक की एक ड्राइंग बना लेना, उसको याद रखना। Inside range breakout, inside range breakout को टेक्निकल लैंग्वेज में आप लोग उसको थ्री इनसाइड और थ्री अपसाइड के नाम से जानते होंगे। थ्री इनसाइड और थ्री अपसाइड ये लगभग लगभग उसी की तरह काम करती हैं, थ्री इनसाइड कैंडल और थ्री अपसाइड, लेकिन इसको हम लोग फिर एज इट इज़ यूज़ नहीं करते हैं। कुछ ना कुछ इसके अंदर हम लोग चेंजेस करते हैं। जब आप थ्री इनसाइड और थ्री अपसाइड को जो अपने ट्रेडिशनल मार्केट को जब आप पढ़ोगे और ये कैंडल्स पढ़ोगे तो ये आपको नाम सुनने को मिलेगा, थ्री इनसाइड और थ्री अपसाइड, बुलिश और बेरिश कैंडल। बट इसमें कहीं पर भी आपको कोई वॉल्यूम नहीं मिलेगी कि एक्चुअली इन्फॉर्मेशन में वॉल्यूम को हम लोग कैसे इंक्लूड कर सकते हैं। क्या VOLUMES को इंक्लूड करने से हमारी इंफॉर्मेशन में कुछ चेंजेस होंगे, चेंजेस इन द सेंस कि क्या हम ये पता लगा सकते हैं कि फॉर्मेशन अपनी स्ट्रांग हो सकती है या वीक हो सकती है। ट्रेड में जब हम एग्जीक्यूट करने जाएंगे, एग्जीक्यूशंस के दौरान में क्या इसका यूज़ होगा, क्योंकि जब आप थ्री इन साइड और थ्री अप साइड को पढ़ोगे ना तो एक ये कैंडल बनती है, फिर इसके बाद में इस तरह की कैंडल होगी।
और फिर अप साइड, कुछ इस तरह की कैंडल आपको मिलेगी। कहीं पर भी आप देख लो, इंटरनेट पर तो बहुत सारे चैप्टर्स के, बाकी काफ़ी लोगों ने इसको समझाया बताया है। और जब आप इन फॉर्मेशन को पढ़ोगे ना तो पता है क्या बताया जाता है इसमें कि यहाँ पर एंट्री लो और यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाओ, जो बिल्कुल स्विंग होता है आपका। पता चलता है कि यहाँ से लेकर के इतने बीच की जो दूरी ही निकल करके आ गई आपकी, यही डेढ़ परसेंट की है। क्योंकि बहुत वोलेटाइल फॉर्मेशंस होती है ना, जहाँ पर भी आप देखोगे कि बनी हुई है तो बहुत कम जगह ऐसे कि बहुत आपको छोटा स्टॉप लॉस आया, अदरवाइज 0.8% से बड़ा ही स्टॉप लॉस आएगा आपका। 0.8, 9, 1%, 1.2, 1.3, 1.4, 5 ऐसे बड़े स्टॉप लॉसेस आएंगे। तो कोई लॉजिक नहीं बनता है पढ़ने में, पढ़ाने में, समझने में बहुत अच्छा लगता है। 3 इन साइड, 3 अप साइड, बहुत अच्छे अच्छे नाम है, सब है, लेकिन जब आप काम करने जाओगे तो काम कर नहीं पाओगे। बाकी आप कहो कि इन साइड रेंज ब्रेकआउट ये बार्गेनिंग है या आउटसाइड रेंज ब्रेकआउट बार्गेनिंग, ये सब लिख देने से क्या हो जाता है, कुछ चेंज हो गया क्या? नहीं, कुछ नहीं चेंज हो गया, काम सब ऐसे ही करते हैं। इस तरह से नाम पर मत जाना, याद रखना। 3 इन साइड में हम लोग as it is 3 inside को नहीं लेते, थोड़ा सा हमने उसके अंदर अपने इसी तरह से हमने फिल्टर किया है प्राइस के थ्रू भी और VOLUMES के थ्रू भी, तो उसको समझो। देखिए 3 इन साइड रेंज में सिंपली आपको फर्स्ट वाली जो कैंडल होगी हमारी, जो आपकी सेकंड कैंडल है, उसका क्लोज प्राइस सेकंड वाली के बिल्कुल अप में रहे, सेकंड कैंडल के ऊपर में जाकर के क्लोज प्राइस ब्रेक जो उसका हाई है, हाई अप साइड की तरफ आपका क्लोज होगा, हाई को ऊपर की तरफ ही क्लोज करेगा। एक चीज़ और इसके अंदर प्राइस विल नॉट क्लोज, ये रेड भी हो सकती है, ग्रीन भी, कैसे भी कैसे भी कैंडल हो सकती है। जो सेकंड कैंडल आपकी बनती है और इसके बाद में जो थर्ड कैंडल बनेगी, थर्ड कैंडल में बहुत कुछ डिपेंड करता है। सबसे पहला तो आपकी सेकंड वाली कैंडल का वो हाई ब्रेक करेगा और फर्स्ट वाली कैंडल की रेंज के बाहर उसकी विक तो जानी चाहिए, बट जो क्लोज प्राइस वो करेगा वो फर्स्ट वाली कैंडल की रेंज के अंदर ही होगा। ये समझ में आ रहा है ना? एक तरह से ये जो दो कैंडल्स आपकी बन रही हैं, मतलब सेकंड वाली कैंडल जो हमारी क्लोज करेगी थर्ड वाली कैंडल को प्रीवियस सेकंड कैंडल के क्लोज प्राइस से अबव अबव में जाकर के इसको क्लोज करना पड़ेगा। और फर्स्ट वाली कैंडल के हाई के ऊपर हमारा प्राइस क्लोज नहीं होना चाहिए, वहां पर हाँ अगर ब्रेकआउट होता है तो हम लोग अपना विक को देख लेंगे, बट जो क्लोजिंग होनी चाहिए वो फर्स्ट वाली रेंज की हमारी अंदर ही होगी बिल्कुल। इसके जस्ट आप जब अपोजिट आओगे, क्योंकि ये तो 3 इन साइड अप, इसके आप जब अपोजिट साइड में आओगे, फर्स्ट कैंडल आपकी second candle close price below the first candle, colour कोई भी हो सकता है, आपका कलर आपका होगा red. Third candle, third candle close price, third candle close price below the second. अब जब आप इसको ड्रॉ करोगे तो फॉर्मेशन पूरी पूरी बन जाएगी आपकी। First candle should be green, तो ठीक है ग्रीन कैंडल। अब इसके बाद में हमें सेकंड कैंडल जो चाहिए वो रेड कैंडल, सेकंड कैंडल आपकी रेड फर्स्ट वाली कैंडल के बिलो में जाकर के उसकी क्लोजिंग होगी। और थर्ड कैंडल कलर थोड़ा सा मैटर कर जाता है इन्फॉर्मेशन में। कलर एक्चुअली ऐसे मैटर करता है कि ये अगर हम लोग सेम कलर की कैंडल्स ले लें ना तो ये स्विंग्स क्रिएट नहीं करेंगे। स्विंग वहीं पर क्रिएट होगा जहां पर कैंडल्स के कलर आपके चेंज होते हैं। कभी भी सेम कलर की कैंडल स्विंग नहीं बनाती है और कभी भी सेम कलर की कैंडल आपका ना तो स्विंग हाई बनाएगी ना ही स्विंग लो बनाएगी। अगर आप देख रहे हो कि किसी भी एक जगह पर आपके स्विंग हाई और स्विंग लोज लगे हुए हैं ना, तो कलर हमेशा चेंज, हमेशा चेंज कलर मिलेंगे। और सेम चीज़ यहाँ पर भी। ये समझ में आया? ये आपकी आउटर रेंज ब्रेकआउट है। और एक तो देखिए हमने आपको बेरिश बता दिया और एक हमने बता दिया बुलिश। ये वाली फॉर्मेशन जो आउटर रेंज इसकी हमने बेरिश फॉर्मेशन बता दी और ये बता दिया आपको बुलिश। इसका जस्ट जब आप अपोजिट कर लोगे, फर्स्ट वाली कैंडल बेरिश बुलिश, इसके बाद में रेड, रेंज के बाहर नहीं, और सेकंड कैंडल भी जो क्लोजिंग बस ध्यान रखिएगा फर्स्ट वाली कैंडल के बाहर क्लोज नहीं होना चाहिए। प्राइस इस तरह से आपका, मतलब इन इनसाइड रेंज ब्रेकआउट होंगे आपका, किसी भी रेंज के अंदर कैंडल्स के अंदर ही आपके प्राइसेस के ब्रेकआउट। विक्स का काम हो सकता है, विक्स चल सकती है बट प्राइस क्लोज नहीं हो। क्लोजिंग उनकी आपस में जो सेकंड वाली हमारी दोनों कैंडल्स बन रही आपस में वो लोज कट करेंगे, यहाँ पर हाइस कट होंगे। फॉर्मेशन दोनों सेम ही है। और सेम चीज इस वाली फॉर्मेशन में, एक दो और ये तीसरी फॉर्मेशन, इसका आप जस्ट अपोजिट कर दोगे तो चौथी फॉर्मेशन अपनी क्रिएट हो जाएगी। चौथी में क्या होगा, एक तो आपकी एक रेड कैंडल हो गई, ठीक है, इसका क्लोज प्राइस किधर नीचे की दिशा में हो गया, ये बाहर वन और ये टू, हाई लगाएंगे, ये हाई काटती है दूसरे का ऐसे, और ये यहाँ पर भी सेम चीज, ये और इसको याद रखना। एक चीज और, ये यहाँ पर हमने जो लिखा हुआ है, हो सकता है ये ऑफ द ऑन बी ये सब थोड़ा बहुत मिस्टेक हो सकती है, इंग्लिश हमारी उतनी परफेक्ट नहीं है, बट हाँ समझाने के लिए जो भी चीज़ें हमने लिखी थोड़ा सा अंडरस्टैंड आप कर सकते हो। यहाँ पर हमने जो चीज़ें आपको बताई हैं ड्राइंग करके, इसमें पूरी चीज़ क्लियर है, इसमें कोई सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जानी चाहिए। ओके, टाइम टाइम फ्रेम, इन चारों फॉर्मेशंस का जो टाइम फ्रेम आप रखोगे ये होगा फाइव मिनट का। यूज कैसे होगा, हमेशा आपको जो बुलिश फॉर्मेशंस होंगे, ये वाली जो अपनी फॉर्मेशंस हैं, बुलिश फॉर्मेशन का यूज क्या बोलते हैं, जो ट्रेडिशनल इसका यूज है, आपको हमेशा इसके लिए बाई बोला जाएगा कि ऐसा है जहां पर भी आपको फॉर्मेशन दिखाई पड़े ना, इसे बाई करो, और जहां पर भी इस तरह की फॉर्मेशन आपको दिखाई पड़े ना, आप यहाँ पर सेल कर लो। बट एक्चुअली होता क्या है, इस यहाँ से दोनों काम हो, बाई भी होगा और सेल भी हो। बाई नहीं करेंगे, सेल नहीं करेंगे, बाई और सेल दोनों चीजें होंगी। कब कब कैसे कैसे इनका यूज हो। देखिए एक्चुअली होता क्या है कि यहाँ से ये जो फॉर्मेशन अपनी बनी ना, इसने एक स्विंग क्रिएट कर दिया पूरा, ये वाला, जैसे डबल बुलिश और डबल बेरिश में क्रिएट होता है। अब एक होता है अपना प्री डिफाइंड एरिया, वो पॉइंट्स जहां से हम लोग अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हैं, पॉइंट ऑफ एक्शंस, और इन फॉर्मेशंस के जो यूज होते हैं उन पॉइंट ऑफ एक्शंस के साथ मर्ज करके हम लोग करते हैं। इंडिविजुअली इन फॉर्मेशन का यूज बेमतलब है, कहीं पर भी आप मतलब चार्ट आपने ओपन किया और कहीं पर भी अगर इस तरह की फॉर्मेशन देख रहे हो तो काम की नहीं। और ये वो फॉर्मेशन हैं जो बहुत कम आपको देखने को मिलेंगे, बहुत कम। आपका जो पॉइंट ऑफ एक्शन बनता है ना, सबसे पहले तो वही निकलेगा। डेली टाइम फ्रेम पर जो रीडिंग हमने जैसे आपको बताया, आप वैसे रीडिंग करोगे, जिस तरह से पॉइंट ऑफ एक्शन निकालने को बताया वैसे आप पॉइंट ऑफ एक्शन निकालोगे।
अब लोअर टाइम फ्रेम पर जब हम लोगों को हम लोगों को ट्रेंड्स अपने आइडेंटिफाई करने होते हैं, तब हम लोग इन फॉर्मेशन का यूज़ करते हैं। एक जो चीज़ अभी हमने आपको बताई थी कि ये सारी की सारी फॉर्मेशंस आपकी सिग्निफिकेंट फॉर्मेशंस हैं। कहीं पर भी अगर आपको देख रहे हैं तो ये समझ लेना है कि प्राइस के अंदर कुछ ना कुछ तो होने वाला है। ये जो हम लोग एनालिसिस कर रहे हैं लोअर टाइम फ्रेम पर कर रहे हैं, क्योंकि इससे पहले हम लोग अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस निकाल चुके हैं, प्राइस में बाइंग करनी सेलिंग करनी में मालूम है। ऊपर से अगर हमारे जहाँ से भी हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, आपका ये वाला पॉइंट, वहाँ पर अगर हमें ये फॉर्मेशंस दिख गई तो आप समझ लेना कि अगर उसने आपकी दिशा में ब्रेकआउट्स कर दिए तो बहुत मुश्किल है कि प्राइस फिर आपका स्टॉप लॉस ले ले, बहुत मुश्किल होता है। एक चीज़ अभी हमने बताई थी आपको कि जो स्टॉप लॉसेस आते हैं इन फॉर्मेशंस में जब हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करने जाते हैं तो जितने बड़े स्टॉप लॉसेस आते हैं, फर्स्ट कैंडल अपोजिट ही होती है। ये वाली जो कैंडल आप देख रहे हो ना, ये कैंडल आपकी अपोजिट होगी। अगर ये दोनों कैंडल्स आपके रेड हैं तो इस कैंडल का जो कलर होगा वो ग्रीन रेड होगा। ये वाली जो होगी ये रेड रेड कैंडल्स होती हैं, स्विंग क्रिएट होता है, पूरा एक स्विंग क्रिएट होता है तब। और यहाँ पर देखिए फर्स्ट वाली कैंडल ग्रीन, प्राइस आपका ऊपर गया, तभी तो यहाँ पर लोस ब्रेक होते हैं। हाई बन जाता है एक रेजिस्टेंस पॉइंट, लो बन जाता है एक सपोर्ट पॉइंट, यहाँ पर लो बन जाता है एक सपोर्ट पॉइंट, हाई बन जाता है एक रेजिस्टेंस पॉइंट। एक एक करके इन दोनों फॉर्मेशंस के फॉर्मेशंस तो एक दो हाँ चार फॉर्मेशंस है ना, इन सब का एक बार हम लोग एग्जांपल देख लेते हैं, चार्ट्स के ऊपर इसको समझते हैं। हाँ, फर्स्ट कैंडल नॉर्मल, नॉर्मल का मतलब कि कोई भी कैंडल हो सकती है ना, वो रेड या ग्रीन कैसी भी कैंडल हो सकती है, वो नॉर्मल कैंडल ही होगी। सेकंड कैंडल से काम शुरू होता है ना, सेकंड कैंडल से कैसे, अब फर्स्ट कैंडल तो बन गई, इसको अगर ग्रीन बनना है ग्रीन, रेड बनना है रेड बन गई। अब अगर फर्स्ट कैंडल रेड है, अब जो होगा ना सेकंड कैंडल आपकी ग्रीन होनी चाहिए और ये होनी चाहिए। ये भी फर्स्ट कैंडल आपकी नॉर्मल कैंडल, चाहे ग्रीन बन जाए चाहे रेड बन जाए। जो बाद की दोनों कैंडल्स बनती ना, ये इंपॉर्टेंस बढ़ाती हैं फर्स्ट वाली कैंडल का। अगर बाद की दोनों कैंडल्स नहीं तो फर्स्ट वाली कैंडल तो नॉर्मली कैंडल रहेगी ना, क्या ही मतलब है। बट बाद की जो दोनों कैंडल्स हैं ये बना देती हैं फॉर्मेशन, तो इसलिए हमने लिखा कि फर्स्ट कैंडल बिल्कुल normal candle, second candle should be green green, third candle should be should be green green, और इनके इन दोनों कैंडल से जस्ट अपोजिट कलर आपकी फर्स्ट वाली कैंडल का होगा। किसी भी फॉर्मेशंस को देखना है, हम बार बार आपसे point of action point of actions बोल रहे हैं ना, पॉइंट ऑफ एक्शंस को एक सिंपल वे में समझिए कि कुछ स्विंग्स लग रहे होते हैं, है ना, ये कुछ कुछ स्विंग पॉइंट्स होते हैं। ये स्विंग पॉइंट्स जहाँ पर मार्केट ने ऑलरेडी मूवमेंट्स दिखा रखी हैं, जिस लेवल से प्राइस ऑलरेडी हमारा मूवमेंट दिखा दिखा चुका होता है ना, हम लोग अपने कुछ उन पॉइंट्स को स्पॉट करते हैं।
का उसकी कुछ टेक्निक्स हैं, उन टेक्निक्स के थ्रू हम लोग अपने इन स्पॉट्स, इन पॉइंट्स को स्पॉट करते हैं और कोशिश ये करते हैं कि हमें जो ट्रेड एग्जीक्यूट करने के मौके मिले वो यहाँ पर मिले। सिंपल सिंपल, यही अपना पॉइंट ऑफ एक्शन है। तो जितना सिंपल हमने बता दी ना, एक्चुअली ये काम करने में भी उतना ही सिंपल है, वो बहुत ज़्यादा मुश्किल आती नहीं है इसके ऊपर। एक सही पॉइंट ऑफ एक्शन अगर आपने ढूंढ लिया तो बहुत सारा काम हो गया, बहुत सारा काम हो गया। सेवेंटी टू एटी परसेंट आपका सारा काम हो गया, लेकिन मेहनत लगती है बहुत, इसमें मेहनत लगती है। अब ये जो इनर रेंज ब्रेकआउट है और आउटर रेंज ब्रेकआउट्स हैं, ये सारे के सारे कोशिश करो कि आप अपने उन पॉइंट ऑफ एक्शन के पास में देखो, आप देखना इन्फॉर्मेशन की फिर कंफर्मेशन क्या होती है, मतलब एक्यूरेसी क्या निकल करके आती है। एक ग्रीन कैंडल, इसके बाद में बनी एक red candle, again red candle. याद रखना फर्स्ट वाली कैंडल की रेंज के बाहर में चाहिए हम लोगों को क्लोजिंग, इसके बाद में सेकंड वाली कैंडल की रेंज के बाहर में चाहिए हम लोगों को क्लोजिंग। जितनी भी कैंडल्स आपकी बन रही ना वन प्लस थ्री के अकॉर्डिंग जो ब्रेकआउट्स होते हैं VOLUMES के, वो हमें ब्रेकआउट्स चाहिए होते हैं। इसीलिए हमने बोला था कि VOLUMES को हम कल बताएंगे, क्योंकि फिर उससे क्या होना फिल्टर नहीं, फिर ये वाली फॉर्मेशंस भी फिल्टर नहीं करना भी, जितनी फॉर्मेशंस उन सब फॉर्मेशंस को लेकर के चलो। ये बना दिया ना, एक ये क्रिएट करती हैं स्विंग्स और ये क्रिएट करती हैं स्विंग्स। एंट्री लेनी है फॉर्मेशंस के फिफ्टी परसेंट का वेट करो, जितनी भी फॉर्मेशंस है ना ब्रेकआउट के बाद में हमेशा ये चीज़ याद रखना, कई बार होगा कि आपको ट्रेड्स मिलेंगे और कई बार होगा ट्रेड्स नहीं मिलेंगे, हम लोगों को वो सेक्रीफाइस करने पड़ जाते हैं क्योंकि प्रॉपर स्टॉप लॉस नहीं है और ज़बरदस्ती ट्रेड होगा नहीं। लाइव मार्केट में जितना भी आप लोग देखो कि जितना भी चार्ट वगैरह हमको शेयर करते हो कि एग्जीक्यूट करें नहीं करें, है ना, उसमें बहुत बार ऐसा होता है कि हम नहीं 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 ये भी नहीं करना, ये भी नहीं करना, ये भी नहीं करना, आधे से ज़्यादा चार्ट तो हम यूँ ही मना कर देते, पता चलता है सुबह से तो हम चार्ट देख रहे थे, इतनी मुश्किल से चार्ट खोज करके दिए और फ़ौरन मना कर दिए, टाइम भी नहीं लगा, ट्रेड नहीं करो। सारी चीज़ें सही है अपनी जगह पर, सब कुछ सही है, आपके मार्किंग्स भी सही है, आपका चार्ट भी सही है, सब सही है, लेकिन स्टॉप लॉस ज़्यादा आ रहा है, वहाँ पर मैनेजमेंट ही बिगड़ जाएगा हम लोगों का पूरा। और सेम चीज़ यहाँ पर है, मान लीजिए अगर हम आपसे बोल रहे हैं कि फिफ्टी परसेंट के रिट्रेसमेंट पर ही हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, हमारा स्टॉप लॉस जो अपना क्राइटेरिया उससे बड़ा नहीं होना चाहिए, अगर उससे बड़ा हो रहा है तो फिर हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। कुल मिलाकर के यहाँ पर हम लोगों को एक वो जगह मिलती जहाँ से ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने। अब आप ट्रेड्स मारो, कोई भी आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करने ना, आप इस इन इन जगह इस वाली जगह से, इस पॉइंट से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो। बहुत कम होगा कि आपका फिर स्टॉप लॉस जाएगा। अगर इस केस में होता ना कि हम लोगों ने ट्रेड एग्जीक्यूट किया होता है, सेल कर दिया है, है ना, फिफ्टी परसेंट हुआ, सब हुआ, लेकिन ऐसा चला गया, ठीक है चला गया। बहुत कम ऐसा होता है फिर इसमें फिर आपका स्टॉप लॉस जाएगा। और एक चीज़ फिर से इसमें याद रखो कि हम लोग अभी पॉइंट ऑफ एक्शन को इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, सिर्फ lower time frame lower time frame ही देख रहे हैं। एक्चुअली अडानी पोर्ट्स के अंदर ये जो seven forty seven point five zero का ये जो पॉइंट है ना, ये अपना हायर टाइम फ्रेम का लेवल है। यहाँ पर तो एंट्री लेना ही नहीं है, तो सब बेकार है। यहाँ पर जो भी एंट्री लेगा सबके स्टॉप लॉसेस जाएंगे। अभी बताया ना हमने कि लोअर टाइम फ्रेम पर जो अपने पॉइंट्स हैं वहीं पर हम लोग देखेंगे, अदरवाइज हटा दीजिए। अब यहाँ पर देखिए एक रेड कैंडल बनी, इसके बाद में एक ग्रीन कैंडल। एक्चुअली ये वो पॉइंट्स हैं, ये बन गया सपोर्ट आपका। प्राइस अगर मान लीजिए बाई चांस इस जगह पर आया ना तो भी वो इतनी जल्दी नहीं गिरेगा, और अगर गिरा तो फिर आपको कम से कम एक से डेढ़ परसेंट का मूवमेंट फिर वो नीचे की तरफ दिखा भी देगा, क्योंकि ये जो इन्फॉर्मेशन आपको कैंडल्स, तीन कैंडल्स, चार कैंडल्स जो इन्फॉर्मेशन देती है ना, बहुत स्ट्रॉन्ग इन्फॉर्मेशन होती है। पी ओ ए बहुत इंपॉर्टेंट है। और देख लो आप, और यूज कर लो कहीं पर भी, जैसे एक दो तीन, फर्स्ट नॉर्मल, सेकंड कैंडल की क्लोजिंग फर्स्ट कैंडल के बाहर, थर्ड वाली कैंडल की क्लोजिंग हमारी सेकंड वाली कैंडल के बाहर। इसके पहले हमने जो बताई है इनर कैंडल ब्रेकआउट में फर्स्ट वाली कैंडल के बाहर ना तो आपकी सेकंड कैंडल निकलेगी और ना ही फर्स्ट वाली कैंडल के बाहर आपकी थर्ड कैंडल निकलेगी। विक निकल सकती है बट क्लोज प्राइस फर्स्ट वाली कैंडल की रेंज के अंदर ही होगी। सिंपल सी चीज है। उसमें भी अगर कंफ्यूजन होगा तो फिर तो बहुत टाइम लग जाएगा ना। फर्स्ट वाली कैंडल ये इनर रेंज ब्रेकआउट में हम लोग ये देखते हैं, ये वाली कैंडल आपकी होगी ग्रीन, सेकंड वाली दोनों भी कैंडल हमारी बन रही है वो दोनों ही, दोनों के दोनों मेरी रेड कैंडल्स बनेगी। इनर रेंज ब्रेकआउट मतलब प्राइस आपका एक रेंज के अंदर और यहीं पर ब्रेकआउट्स हो रहे हैं। फिर से वही बात, VOLUMES को भी नहीं। और फिर आउटर रेंज ब्रेकआउट जो होंगे, एक बड़ी सी नॉर्मल सी कैंडल बनेगी, सेकंड वाली कैंडल की क्लोजिंग यहाँ पर और इसकी क्लोजिंग यहाँ पर, बट जो कलर होगा फर्स्ट वाली कैंडल का अपोजिट कलर होगा और इन दोनों ही कैंडल्स के कलर होते हैं सेम बट फर्स्ट वाले से डिफरेंट। समझ गए ना? पॉइंट ऑफ एक्शंस के साथ इनको ऐड कर दो, ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, आपको मजा आ जाएगा। जिस ये कैंडलस्टिक्स हैं, वो कैंडलस्टिक नहीं जो नॉर्मली हम लोगों को पढ़ाई जाती है, gravestone doji, shooting star, evening star, dragon, inverted और ट्वीजर टॉप, ट्वीजर बॉटम, ये सब काम करना है ना, इन्फॉर्मेशन को पकड़ लो, इन कैंडलस्टिक्स को, आप देखना एक्यूरेसी बढ़ जाएगी आपकी। बहुत पुरानी पुरानी नहीं हमको बिलीव इनके ऊपर, ट्वीजर टॉप, ट्वीजर बॉटम, ये वो फलानी नहीं, ग्रेवस्टोन डोजी और ब्लैक क्राउन और फलाने क्राउन हमको नहीं पढ़ना है, दुनिया उसको जानती है। अभी जो एक हमने फॉर्मेशन आपको बताई ना कि ये एक बड़ी सी कैंडल बन रही है, सेकंड कैंडल जो हमारी बनेगी फर्स्ट वाली कैंडल के बाहर इसकी ओपनिंग और क्लोजिंग होगी। आप देख लेना, मार्क करके रख लो आप चार्ट्स के ऊपर, जहां पर भी कहीं पर भी आपको दिखे ना, कहीं पर भी अगर ये फॉर्मेशन दिख रही है आप उसको ट्रेड मत करो, सिर्फ मार्क करके रख लो, आपको उसका पोटेंशियल पता चल जाएगा कि क्या है। और यहीं पर कहीं अगर ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन के मेथड्स को थोड़ा ट्रेंड आइडेंटिफाई कर लो और लोअर टाइम फ्रेम पर एंट्री ले लो, इंट्राडे ट्रेड करने के लिए ना मजा आ जाएगा। लेकिन क्लास शुरू होने ही होते ही हमने बोला था इन्फॉर्मेशंस एक चीज होती है, इन्फॉर्मेशंस मिल जाने भर से आप आर्टिस्ट नहीं बन जाओगे। आपको पेन पकड़ना आ रहा है, आपको ब्रश पकड़ना आ रहा है, आपको कलर्स की नॉलेज है, ये रेड कलर है, ये ग्रीन कलर है, ये ब्लैक कलर है, ये ब्लू कलर है, ये ब्रश है, इस ब्रश के आगे हेयर है, जो भी आर्टिफिशियल हेयर है किसी एनिमल के, वो ठीक है, आपको नॉलेज है।
इन्फॉर्मेशन है आपके पास, लेकिन इतनी इन्फॉर्मेशन के सामने जो चार्ट है, ये चार्ट पेपर है, फलाने इसका बना हुआ मटेरियल का है और जो पेंट करने, लेकिन इतनी इन्फॉर्मेशन हो जाने भर से आप आर्टिस्ट नहीं बन गए। उस ब्रश को चलाने की भी तमीज़ होनी चाहिए, कलर कॉम्बिनेशंस की भी तमीज़ होनी चाहिए, उससे ज़्यादा क्या आपके मन में चल रहा है। ट्रेडिंग का काम भी एक आर्टिस्ट से कम नहीं होता, जो उसके दिमाग में चल रहा है वो चीज़ उसके चार्ट पर भी होनी ही चाहिए। इमेजिन करके नहीं बैठ जाएगा कि अच्छा ये बन जाएगा तो हम ट्रेड ले लेंगे, ठीक है चलो ट्रेड ले लेते हैं, अरे ये तो बना ही नहीं, हमने सोचा था बन जाएगा। Moral of the story, practice. अभी जो भी एक घंटे का आधे घंटे का जो भी अपना सेशन हुआ है ना, इससे आपको मिल गई इन्फॉर्मेशन। अब ये आपके ऊपर है कि ये जो छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है, दो कैंडल तीन कैंडल, ये बनती चली आ रही है, दसों साल से बन रही है, जब से मार्केट में तब से बन रही है। हमने बता दिया, हम यूज कर रहे हैं, हम उसे ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, वो चीज़ हमने आपको बता दी। कितनी मेहनत कितनी ईमानदारी के साथ आप इसको प्रैक्टिस कर ले जाओगे, ये आपके ऊपर है। आज से ये फॉर्मेशन आपकी, इसको आप कितने आगे तक लेकर के जाओगे या अभी क्लास खत्म हो जाने के बाद में छोड़ दोगे, ये आपके ऊपर। हम सबको मौका देंगे, ये वीडियो ही हम पब्लिश कर देंगे। अब इसमें जो VOLUMES के जो रोल्स होंगे ना, ये हम आपको कल के दिन बताएंगे। फॉर्मेशन आपकी और फिल्टर हो जाएंगे और मजा आएगा काम करने में, है ना। और सिर्फ यही फॉर्मेशन थोड़ी ना होंगी, दो, दोनों तरह के लोग हैं अपने पास ग्रुप में, एक वो जिनको point of actions, entry, exit, stop loss वगैरह सब कुछ हमने बता दिया है, और दूसरा वो ग्रुप है जिसको भी कुछ भी हमने नहीं बताया, उनकी सेकंड क्लास है। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, समझ गए ना। तो ये दो फॉर्मेशंस, ये इनसाइड ब्रेकआउट और ये आउटसाइड ब्रेकआउट। इनसाइड ब्रेकआउट्स के एग्जांपल्स हमने आपको दिए, अभी आउटसाइड के देखिए। फॉर्मेशन का यूज स्विंग के लिए करो, स्विंग्स आइडेंटिफाई करने के लिए। आपको एंट्री के लिए करना है, आप एंट्री के लिए भी करो। ये green candle, red candle, red candle, ज़्यादा नहीं, आपको बहुत एक तरह से हेल्प मिलेगी इन्फॉर्मेशन से। ये तो इनसाइड ब्रेकआउट्स है, ये ये इनसाइड ब्रेकआउट है। देखिए ये ग्रीन कैंडल, रेड और रेड, हाई ले लो और लो ले लो, ये बन गई ये वाली फॉर्मेशन। आउटसाइड ब्रेकआउट देखो, फर्स्ट फर्स्ट के नीचे क्लोजिंग, सेकंड के नीचे क्लोजिंग, ये बन गई फॉर्मेशन। हाँ हाँ, फॉर्मेशन मतलब वही स्विंग ना, बस। हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग कुछ तो नहीं कर रहे अभी, क्या हमने मार्क कर लिया इसमें? सिर्फ सिंपल सी अपनी फॉर्मेशन देख रहे हैं, जहाँ पर भी फॉर्मेशन देखी हमने मार्किंग कर ली। हमें क्या पता ये स्विंग हाई है या स्विंग लो है, और क्या, कुछ नहीं। इतना जूम करके आप देखो चार्ट, कहीं पर भी फॉर्मेशन दिखे मार्क कर लो ना, कहीं पर भी दिख जाए, फॉर्मेशन की स्ट्रेंथ पता चलती है इससे। देख लो ग्रीन कैंडल, क्लोजिंग, क्लोजिंग, ये लीजिए। क्या देखना है हमें इस, यहाँ पर देखिए इन तीन कैंडल्स का एक ग्रुप बन गया ना, ये लीजिए हो गया। क्या इन इन कैंडल्स ने क्या साबित कर दिया, एक स्विंग बना दिया भाई, एक स्विंग बना दिया इन लोगों ने। ले लो, क्या हो रहा है ये देखिए, ये सब रीडिंग स्किल्स में आता है। वो देखो पूरा का पूरा देखिए आपको कितना अच्छा रेजिस्टेंस बना, हमें क्या पता कि यहाँ पर क्या है, रेजिस्टेंस है नहीं है। ये लीजिए गिर गया ना, पास्ट में भी देखिए प्राइस उसी जगह से गया, उस दिन फॉर्मेशन बना करके कितना अच्छा से नीचे गया, और अगले दिन उसी एक जगह से ऊपर ऊपर। उठा लो आप कोई फॉर्मेशन, कोई स्टॉक उठा लो, हमें नहीं कुछ उसमें करना है। ये लीजिए red green green closing closing हुआ। कहाँ हमने इसके अंदर ग्रेवस्टोन डोजी देख लिया, कहाँ हमने इसको मॉर्निंग और ट्रेडिशनल कैंडलस्टिक्स हैं। आप देखो वो ट्रेडिशनल जितनी कैंडलस्टिक्स है ना, आपको ट्रैप करने के अलावा बहुत इससे ज़्यादा और अच्छा कुछ काम नहीं करेंगे। एक बहुत अच्छी कैंडल हमें लगती है वो होती है पिन बार।
90% आपको बॉडी दिखेगी, वो बड़ी बॉडी दिखती है वो। स्टॉक वैल्यू के 0.7% से ज़्यादा की वो कैंडल होगी, 90% उसकी बॉडी होगी और सॉरी 90% उसकी विक होगी और 10% बॉडी होगी। ऐसे कैंडल उठाओ आप, स्टॉक वैल्यू की zero point seventy, zero point eighty, zero point ninety percent का वो मूव एक सिंगल कैंडल करेगी, टाइम फ्रेम चाहे जो हो। 90% के लगभग उसकी विक होगी और बहुत कम बॉडी बनी होती। कैंडल उठा लो, वन साइड मूव आपको वो कैंडल दिखा देती है, अगर सही पॉइंट ऑफ एक्शन में आपको वो पकड़ में आ गई। इस एक ट्रेडिशनल कैंडल के अलावा फिर हमें किसी भी कैंडल के ऊपर बिलीव नहीं है। हम अगर मदर कैंडल का यूज़ करते हैं तो उसके अंदर अपनी VOLUMES को हम ऐड करके ही उसका यूज़ करते हैं और एडिशनल जितनी चीज़ें हैं वो तो हैं। फिर से देखिए वॉल्यूम वो, वो अलग है। हमने बोला ना फॉर्मेशन देखने जाओगे तो हो सकता है एक ही जगह पर चार चार फॉर्मेशन दिख जाए, दिख जाए, दिख जाए। जब एक फॉर्मेशन आप देखो तो फिर उसी एक ही फॉर्मेशन को देखो। हाँ, उसके साथ एडिशनल मिल रही है तो ठीक है, लेकिन अभी आपने जिस फॉर्मेशन का नाम लिया हमें वहाँ यहाँ पर वो नहीं दिखी, यहाँ पर वो है बट हमें वो नहीं दिखी। हम जो चीज़ देखना चाह रहे हैं वो दिख रही है। काम तो सब उसी से चलना है। देखिए पास में भी वहीं पर सपोर्ट, उसी जगह पर सपोर्ट उठा लो, कोई भी उठा लो। ये है ग्रीन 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 लीजिए, समझ गए ना। इस तरह से इसका काम करोगे आप। एक फॉर्मेशन हम आपको और बताते हैं। कैंडलस्टिक की सारी जितनी कैंडलस्टिक बता दी, हालांकि भी काफ़ी और भी कैंडलस्टिक्स हैं, लेकिन रीडिंग यहाँ से शुरू कर दो। एक होता है fake breakout. Fake mother candle breakout में क्या होता है, लाइक आपने पॉइंट ऑफ एक्शन निकाल लिया, ये आपका एक एरिया बन गया, इसको इतना नीचे क्यों कर दिया हमने, ये आपका एक पॉइंट ऑफ एक्शन बन गया। ये एरिया आपका जो लाइन आई है डेली टाइम फ्रेम से डिराइव्ड है। इसके बाद में लोअर टाइम फ्रेम के कुछ इसमें आपको प्राइस एक्शंस दिख रहे हैं। लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस एक्शंस है। पर्टिकुलर इस स्टॉक में मेरा जो व्यू है वो है बाई का। हम बाई करना चाहते हैं, एक्स वाई जेड कोई भी स्टॉक है। अब इस स्टॉक ने मूव करना शुरू किया, लाइक कि मेरे सपोर्ट पर ही आ गया। देखो फेक मदर कैंडल को कैसे, फेक मदर कैंडल का अपने डायरेक्शन में यूज कैसे करते हैं। लेकिन एक चीज़ याद रहे, ये जो व्यू बनाना बाई का सेल का, ये व्यू होना ज़रूरी है। स्क्रीन पर राइटिंग मत कीजिए। अगेन चलिए यहाँ तक मार्केट आ गए। देखिए एक चीज़ क्या होती है, प्राइस को अगर ट्रैप करना है तो वो कई तरह से ट्रैप कर हो सकता है कि प्राइस आपके सपोर्ट पर आए और यहाँ पर एक मदर कैंडल फॉर्म कर दे। थोड़ा सोच समझ के काम करना होगा। एक मदर कैंडल फॉर्म कर दे और इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट आपका कर दे डाउन साइड। पता है इस चीज़ को देख करके कितने ही लोग यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग करेंगे, क्योंकि आपको मालूम है कि आपको बाइंग करनी है, इसलिए आप क्या करोगे, यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग के लिए नहीं जाओगे। प्राइस जैसे नीचे की तरफ गिरा है, हम हमें कुछ पहले से थोड़ी ना मालूम है कि प्राइस आपका ऊपर आ जाएगा या नीचे नहीं जाएगा। ठीक है, हो सकता है उसने नीचे की तरफ ब्रेकआउट देखा, प्राइस आपका नीचे चला भी जाए, लेकिन अगर इसने नीचे की तरफ ब्रेकआउट दिखाया, नीचे की दिशा में ब्रेकआउट दिखाया और दिखाने के बाद में वापस से आपकी मदर कैंडल को इसने अप साइड की तरफ ब्रेक किया, इसका मतलब कि अब मूव्स बड़े होंगे इसमें। इस तरह के मूव्स होते हैं। और ये जो सब कुछ स्टार्ट हुआ था इस सिंपल सी एक फेक कैंडल से शुरू हुआ था। ये समझ में आया?
इस मदर कैंडल की जगह पर मास्किंग्स भी होती हैं। मास्किंग मतलब एक छोटी सी कैंडल और एक बनती है बड़ी, इंगल्फ कर लेना, पूरी तरह से छुपा लेना। मास्क मतलब छुपा लेना किसी भी एक कैंडल को, किसी ऑब्जेक्ट को पूरी तरह से छुपा लेना, यानी कि उसने मास्किंग कर ली। पता है इस मास्किंग कैंडल का भी यूज़ किया जाता है ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। अब मेरे डेली टाइम फ्रेम के लेवल के पास में ये कैंडल्स बनी है, हमें क्या करना है, बाइंग करनी है। बट प्राइस, बहुत से लोग ट्रैप होते हैं, इतना आसान थोड़ी ना है, बहुत से ट्रैप होंगे। हो सकता है एक सिंपल सी कैंडल ने आपको नीचे की तरफ ब्रेकआउट कर दिया, ये जो फर्स्ट वाली कैंडल बनी ना, इसने नीचे की तरफ ब्रेकआउट कर दिया, शॉर्ट हो गया। लेकिन जब, क्योंकि आपको पता है तो पता है आप क्या सोचोगे कि इस एक कैंडल ने नीचे की दिशा में ब्रेकआउट किया, बट जब हम देख रहे हैं तो हमें पता चल रहा है कि ये एक मास्किंग कैंडल है। मास्किंग कैंडल के बन जाने पर ट्रेड्स एग्जीक्यूट नहीं होते, क्योंकि वहां पर एक शॉर्ट टर्म सपोर्ट या रेजिस्टेंस बन जाता है। कम समय के लिए एक सपोर्ट या रेजिस्टेंस बन जाएगा। हम लोग ट्रेड्स एग्जीक्यूट नहीं करते। इसके जस्ट अपोजिट उस सपोर्ट के ब्रेक हो जाने का या फिर उस रेजिस्टेंस के ब्रेक हो जाने का हम वेट करते हैं। और जिन्हें नहीं मालूम है, जैसे ही प्राइस ने नीचे की तरफ क्लोजिंग की वो ट्रेड एग्जीक्यूट कर देगा। तो सिर्फ जब ये आपकी कैंडल बन रही है तो यहाँ पर इसके बन जाने भर से भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हो जाएगा। और अगर हम लोगों को बाई करना तो प्राइस अगर नीचे की तरफ गिर रहा है तो फिर वो गिर जाए, मेरे किसी काम का नहीं, हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। बट जैसे ही प्राइस नीचे की तरफ ब्रेकआउट करने के बाद अप साइड की तरफ जाए, ये मान लो कि अब इसके अंदर फेक ब्रेकआउट्स, और इन फेक ब्रेकआउट्स का यूज आप करो। कितनी फॉर्मेशंस हो गई, ये सब ओवरडोज ना हो गया हो। एक तो फेक आपको masking candle, fake mother candle, inner breakout, outer breakout, इसके बाद में थ्रू कैंडल, इतने कैंडल्स हमने आपको बताए। एक कैंडल और होती है, कहिए तो वो भी बता दें, ज़्यादा हो जाएगा ये, ले लीजिए नेबर मास्किंग कैंडल। अब ये नेबर मास्किंग कैंडल क्या है, नाम एक्चुअली ये किसी बुक वुक में आपको नहीं मिलेंगे, नहीं तो आप किसी वेबसाइट पर चले जाओ, इंटरनेट पर मिलेंगे नहीं आपको। ये हमारी अपनी ऑब्जर्वेशन है, पर्सनल ऑब्जर्वेशन से आपको कहीं नहीं मिलेगा। हो सकता है बाई चांस कहीं मिल जाए, बट बहुत मुश्किल है, आपको मिलेगा ही नहीं। तो नाम कुछ इस तरह से हम सोच करके इसका रखते हैं कि अगर नाम याद है तो फॉर्मेशन की तुरंत पिक्चर आपके सामने आ जाए और फॉर्मेशन याद हो जाए। नेबर मास्किंग कैंडल क्या होगी, एक कैंडल का बनना, ये आपकी फर्स्ट कैंडल है। फर्स्ट कैंडल के बाद में कोई भी एक सेकंड कैंडल का बन जाना, नॉर्मल सी चीज हो गई। फर्स्ट कैंडल भी नॉर्मल और सेकंड कैंडल भी जो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे ना, नॉर्मल कैंडल है। First candle normal candle, second candle भी आपकी नॉर्मल कैंडल। अच्छा, अब यहाँ पर जो थर्ड कैंडल बनती है ना, ये होती है इंपॉर्टेंट, समझ में आया? Third candle should be mask first candle, first candle भी नॉर्मल, सेकंड कैंडल भी नॉर्मल। लेकिन जिस भी सिग्निफिकेंट लेवल पर आपको प्रॉपर ये वाले प्राइस एक्शंस दिखते हैं, कौन से प्राइस एक्शन कि फर्स्ट वाली कैंडल और सेकंड वाली कैंडल के फॉर्म हो जाने के बाद में जो थर्ड वाली कैंडल बन रही है वो पूरी तरह से अगर आपकी मास्क कर लेती है फर्स्ट वाली कैंडल को।
इसमें सेकंड वाली कैंडल का कोई इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं होगा। आपका ये कि सेकंड वाली कैंडल का क्या लो टूटना चाहिए या हाई टूटना चाहिए, नहीं, मतलब नहीं हमको उससे। हमारे लिए जो ज़रूरी है पूरी तरह से जो मास्किंग होगी वो फर्स्ट वाली कैंडल की। हम नहीं बताएंगे कौन सा चार्ट, आपको जो मर्जी हो, जो मर्जी हो और जो टाइम फ्रेम आपका जो भी आप सिलेक्ट करो, सिलेक्ट कर लो, ये वाला प्राइस एक्शन देख लो, आपको उस जगह पर क्या दिखेगा। नेबर मास्किंग है, मतलब कि एक कैंडल नहीं, उसकी जो नेबर कैंडल होगी आपकी, उस कैंडल की मास्किंग थर्ड कैंडल अगर कर देती है, नेबर मास्किंग कैंडल फॉर्मेशन, आप उसको आ, कुछ भी बोलो, आपको कुछ नया नाम रखना है नाम रख दो, ऐसा ऐसी चीज़ मतलब आपको बस याद रहे वो कंडीशन सिर्फ ये कि आपको फॉर्मेशन याद रहे। नॉर्मल कैंडल, अच्छा कलर कोई मैटर नहीं करेगा, फर्स्ट कैंडल किसी भी कलर की हो सकती है, सेकंड कैंडल किसी भी कलर की हो सकती है, थर्ड कैंडल किसी भी कलर की हो सकती है। एक चीज यहाँ पर देखिए, VOLUMES में जब आप आओगे ना, फर्स्ट वाली, सेकंड वाली और थर्ड वाली, इन तीनों में से जो स-, ब-, बाकी की जो दोनों कैंडल्स बन रही हैं, इसमें से जिस भी कैंडल की वॉल्यूम सबसे ज्यादा होगी, कोई भी कैंडल हो सकती है, मतलब फर्स्ट वाली कैंडल की ज-, अगर फर्स्ट वाली कैंडल से ज्यादा अगर सेकंड वाली कैंडल की वॉल्यूम है तो भी चलेगा, और अगर सेकंड की नहीं है, थर्ड वाली कैंडल की वॉल्यूम अगर सेकंड वाली कैंडल से ज्यादा तो भी चलेगा। मतलब जो ये जो दोनों कैंडल्स बन रहे हैं, इन दोनों ही कैंडल्स की वॉल्यूम के अगर ब्रेकआउट्स आपको दिखते हैं तो आप इसको मान लोगे, ये फॉर्मेशन आपकी हो गई। समझ गए ना? इसका अपोजिट क्या होगा, एक ये कैंडल बनी हमारी, ठीक है, एक ये कैंडल बन गई, कैसी बनी, रेड ग्रीन हाई लो, कुछ हाई टूटे लो टूटे, कोई मतलब नहीं, कोई मतलब नहीं, इतना इतनी लिबर्टी इसका मतलब कोई मतलब नहीं है। जो नेबर है इसका लो और हाई पूरा थर्ड कैंडल खा लेगी आपका। इंपॉर्टेंट होती है आपकी ये वाली कैंडल, इस वाली कैंडल का हाई और लो इंपॉर्टेंट होगा, बट रेजिस्टेंस आपको प्राइस जो भी पूरी फॉर्मेशन का हाई होता है उस हाई से और पूरी फॉर्मेशन का जो लो पॉइंट होता है उस लो से आपको बहुत सारे रिएक्शंस मिलेंगे। लोअर टाइम फ्रेम पर जो एक्शंस हमें लेने होंगे हम इससे कैसे लेंगे, लेकिन जो रीडिंग करनी होगी उसके लिए हम पूरी फॉर्मेशन का जो, जो भी हाई है और जो भी लो है उसका यूज़ करते हैं। ये अपना ओपन था ना अमरा राजा बैटरी, इसको अमरा राजा को नहीं लेते हुए अंबुजा सीमेंट है। चलिए अगला लोअर टाइम फ्रेम पर कुछ ना करो, सिर्फ हमें क्या चाहिए ना, मास्किंग चाहिए। और अभी एक काम करना, लोअर टाइम फ्रेम पर जिन्हें सारी चीज़ें मालूम है ऑलरेडी तो ठीक है, और जिन्हें, और जिनकी सेकंड क्लास है वो लोग पता है, आप लोग जो प्रैक्टिस करोगे डे की फर्स्ट फॉर्मेशन को उठा लेना है, बस सिर्फ डे की फर्स्ट फॉर्मेशन को उठानी है और इसको लग जाना है काम पर इसको। और एक फॉर्मेशन देखना तो वही एक फॉर्मेशन देखना, उसमें 20 तरह की फॉर्मेशन मत ऐड कर देना। आपको क्या यहाँ पर तो ये बन रहा है, वहाँ पर तो आपकी इनसाइड ब्रेकआउट बन रही है, वहाँ आउटसाइड ब्रेकआउट है। ये जैसे, जैसे ये आपकी रेड कैंडल और एक ये रेड कैंडल, लो तो टूट गया, हाई नहीं टूट, इनवैलिड है। थोड़ा सा भी प्राइस अगर ऊपर चला जाता तो बढ़िया होता। ये देखिए पाँच मिनट में कैसे गैप अप और गैप डाउन हुआ है। मार्क कर लो, अगर आपको लोअर टाइम फ्रेम पर ये दिख जाती है ना, आप देख लो उस दिन के लिए पूरा एक तरह से ना आ, क्या बोल सकते हैं इसको, ट्रेंड निकाल देगा ये पूरी तरह से। ये ये ये, ये बहुत सिग्निफिकेंट पॉइंट हो जाएगा आपका। आंख बंद करके ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हैं यहाँ से। फिर ले लो, हमें क्या कुछ और ढूंढ रहे तो यहाँ पर ये आ गया। चलिए एक सेशन सभी लोग रिजॉइन करिए फटाक से, लास्ट होगा अपना, सभी लोग रिजॉइन करिए।